Hello everyone, welcome to Xoomclass. आज हम डिस्कस करेंगे Azad Pattan project के बारे में। ये प्रोजेक्ट जो है PoK में बन रहा है और इसे स्पॉन्सर कर रहा है चाइना। जानेंगे हम इसका लोकेशन और क्या इसका सिग्निफिकेंस है और क्या इसका इम्पैक्ट है इंडिया के ऊपर। इससे पहले कि हम शुरू करें, बताना चाहेंगे कि आप हमें Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप नए हैं तो यूट्यूब पे आप हमें सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ हमारा Facebook पे भी पेज है जिसके ऊपर आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे, इसलिए आप इसे भी फॉलो करिए। तो पाकिस्तान एंड चाइना ने एक agreement किया है जिसके तहत 700 मेगावाट का एक Azad Pattan project है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक power project है, जो कि Jhelum रिवर के ऊपर बनने वाला है। एक प्रोजेक्ट का इमेज है जो यहाँ पर रिलीज किया गया है। तो ये जो प्रोजेक्ट है वो Jhelum रिवर पे बन रहा है। तो Jhelum रिवर आप यहाँ पर मैप में देख सकते हैं कि ये है Jhelum रिवर जो बॉर्डर को होते हुए आगे यहाँ पर रावी और सतलज से इंडस के रिवर को कनेक्ट होती है। So this is the river system that we should know. यहाँ पर ऐसा नहीं है कि ये अकेला प्रोजेक्ट है, पाकिस्तान इस तरीके के और पांच प्रोजेक्ट जो है Jhelum रिवर के ऊपर बना रहा है। तो ये जो प्रोजेक्ट है 1.5 बिलियन डॉलर का इसका प्रोजेक्ट का एस्टिमेशन है। इस तरह का ये सेकंड प्रोजेक्ट अनाउंस हुआ है। हालांकि टोटल फाइव प्रोजेक्ट्स है, पर ये प्रोजेक्ट सेकंड है उस सीरीज का। यहाँ पर China Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंदर यहाँ पर बनाया जाने वाला है। और यहाँ पर connectivity is the new currency बात की जाती है, जिसके तहत चाइना कनेक्टिविटी बढ़ा रहा है। यहाँ तो पाकिस्तान की बात है, पर पूरे वर्ल्ड में यूरोपियन नेशंस हो या फिर और भी सारे कंट्रीज है इंडिया के नेबर्स है, वहां पर चाइना कनेक्टिविटी बढ़ा रहा है ताकि इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी चाइना में भी आए और नेबरिंग कंट्रीज जो चाइना की है उसमें भी आए। हालांकि ये एक हिडन एजेंडा है चाइना का एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी का, पर यहाँ पर हमारे लिए इंडिया के लिए कॉज ऑफ कंसर्न है कि this project is in the PoK, Pakistan occupied Kashmir, which is the main cause of concern, right? क्योंकि यहाँ पर चाइना है, यहाँ पर चाइना एक ऐसा कंट्री है जो हांगकांग के ऊपर, अगर आपने न्यूज़ सुनी होगी तो हांगकांग में ऐसा लॉ बनाया है कि अगर फॉरेन नेशनल भी against the China's establishment, China's government कोई बात करता है तो वहां पर उसे भी यहाँ पर अरेस्ट की जाने की बात की गई है। तो चाइना चाइना उसकी कंट्री के ऊपर, सॉवरेनिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देता है, but when the problem arises with respect to the neighbouring countries, China is seen very lenient. यहाँ पर डेफिनेटली हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री से स्टेटमेंट आएगा, देखेंगे कि किस तरीके से इंडियन गवर्नमेंट इसे रिस्पॉन्ड करता है। तो हमने बात की गई कि सेकंड प्रोजेक्ट जो Jhelum रिवर पे बन रहा है, तो फर्स्ट प्रोजेक्ट कौन सा है? फर्स्ट प्रोजेक्ट है लगभग 1000 मेगावाट का जो है Kohala project, जो कि जून 23 को साइन की गई है, गया है। और इसका ये तो उससे भी बड़ा है और इसका प्रोजेक्ट एस्टिमेशन है 2.3 बिलियन। ये भी Muzaffarabad जो है उसके लगभग में बनेगा और ये Jhelum रिवर पे भी है। लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं अगेन फ्रॉम Muzaffarabad कि इससे, इसकी वजह से पानी की प्रॉब्लम्स आ सकती है। सो, जैसे मैंने पहले भी बताया कि there are five hydro electric power projects जो Jhelum रिवर पे बनेंगे।
अब इस प्रोजेक्ट को स्पॉन्सर कौन करेगा? ऑब्वियसली पाकिस्तान के पास तो इतना पैसा है नहीं है, ठीक है। तो again big brother will come into picture and China's development bank, Chinese का एक बैंक है, नाम में ही सब कुछ है कि ये project Chinese development bank sponsor करेगा और यहाँ पर 85% एडवांस लोन दी जाएगी इस प्रोजेक्ट के लिए। One thing we should learn as a country from China is that the project execution. यहाँ पर इंडिया और ईरान के बीच में एक हमने पिछले कुछ दिनों में न्यूज़ पढ़ा होगा कि रेल लाइन का जो प्रोजेक्ट होने वाला था चाबहार पोर्ट से अफगानिस्तान और ईरान के बीच में, वहाँ पर इंडिया को एक्सक्लूड करते हुए ईरान ने खुद डेवलप करने की यहाँ पर बात की गई है। Obviously India had pressure from US क्योंकि सैंक्शंस लगाए हुए हैं ईरान के ऊपर। Maybe that could be the reason why India had not taken, uh, actions proactively, जिसके चलते ईरान ने इंडिया को एक्सक्लूड करते हुए, again there is China factor involve कि चाइना ने वहाँ पर 400 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है, that is for 25 years. तो ये सारे फैक्टर्स है जिसकी वजह से इंडिया ने यहाँ पर ईरान में भी यहाँ पर एक बड़ा प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन को लूज किया। तो इंडिया को भी एग्जीक्यूशन के ऊपर ध्यान देते हुए नए नए प्रोजेक्ट्स नेबरिंग कंट्रीज में एग्जीक्यूट करने चाहिए। So this is all about the new project which China is sponsoring for Pakistan in Jhelum. That's all for today. Thank you very much.